हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल जिसका नाम है वे टू सक्सेस। आज हम हिस्ट्री के कुछ इम्पोर्टेंट क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे। चलिए बढ़ते हैं अपने क्वेश्चन की तरफ। हमारा आज का पहला क्वेश्चन है, उत्तर गुप्त युग में जो विश्वविद्यालय प्रसिद्ध हो गया था? Option A Kanchi, option B Takshashila, option C Nalanda, option D Vallabhi. तो आप दो सेकेंड लेके इसका आंसर खुद दे सकते हैं और मैं इसका आंसर बताती हूँ आपको। इसका ऑप्शन राइट ऑप्शन है आंसर नंबर सी नालंदा। तो बढ़ते अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय नेपोलियन की उपाधि किसे दी गई है? चंद्रगुप्त मौर्य को, समुद्रगुप्त को, चंद्रगुप्त प्रथम को, हर्षवर्धन को। तो दोस्तों इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी समुद्रगुप्त को। बढ़ते नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। आयुर्वेद में आयुर सॉरी दोस्तों आयुर्वेद के वैद्य चिकित्सा के भगवान या भगवान किसे मानते थे? Option A Sushruta, option B Chyavan, option C Dhanvantari, option D Charak. तो दोस्तों इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी धन्वंतरी। बढ़ते नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, पहला ज्ञात गुप्त शासक कौन था? Option A Srigupta, option B Chandragupta प्रथम, option C Ghatotkacha, option D Kumaragupta प्रथम। तो दोस्तों इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए श्रीगुप्त। बढ़ते नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, रोमन साम्राज्य के साथ भारत का व्यापार रोम पर किसके द्वारा आक्रमण के साथ समाप्त हो गया था? तो आप इसे पॉज करके पढ़ सकते हैं। तो दोस्तों इसका राइट आंसर है हमारा ऑप्शन नंबर श्री हुड़ द्वारा। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। आर्यभट्ट और वराहमिहिर के सुविख्यात नाम से किस युग के साथ संबंधित है? ऑप्शन ए गुप्त वंश, ऑप्शन बी कुषाण वंश, ऑप्शन सी मौर्य वंश, ऑप्शन डी पाल वंश। तो दोस्तों इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए श्री गुप्त वंश। गुप्त वंश के आगे बढ़ते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। इलाहाबाद के स्तंभ में किसकी उपलब्धियां उत्कृष्ट है? Option A Chandragupta Maurya, option B Samudragupta, option C Vikramaditya, option D Skandagupta. तो दोस्तों इसका right answer option number B Samudragupta.
चीनी यात्री फाह्यान किस गुप्त शासक के शासनकाल के दौरान भारत आया था? A Chandragupta Maurya, B Samudragupta, C Chandragupta second, option D Kumaragupta. तो दोस्तों इसका राइट आंसर है option number C Chandragupta second. Next question दोस्तों, गुप्त शासकों के बारे में निम्न में से कौन सा कथन सही नहीं है? तो इसमें आप ध्यान दीजिए, लिखा गया सही नहीं है। तो आप चारों ऑप्शंस को पॉज करके पढ़ सकते हैं, वीडियो को रोक के पढ़ सकते हैं आप। इसमें से हमारा राइट आंसर है राजपद वंशागत और सिंहासन सदा सबसे बड़े पुत्र को मिलता था। ये ऑप्शन हमारा सही नहीं है। बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, कवि कालिदास किसके राजकवि थे? Option A Chandragupta Maurya, option B Samudragupta, option D Chandragupta second, option D Kumaragupta. तो दोस्तों इसका राइट आंसर है option number C Chandragupta second. बढ़ते हैं अपने गुप्त युग का प्रवर्तक कौन था? Option A Ghatotkacha, option B Srigupta, option C Chandragupta प्रथम, ऑप्शन डी समुद्रगुप्त। तो दोस्तों इसका राइट आंसर है option number B Srigupta. Next question है दोस्तों, गुप्त राजवंश किस लिए प्रसिद्ध था? प्रसिद्ध था पहला कला और स्थापत्य, बी साम्राज्यवाद, सी राजस्व भूमि सुधार, डी कोई नहीं। तो दोस्तों इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए कला और स्थापत्य के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, गुप्त शासकों की सरकारी भाषा थी? A Pali, B Sanskrit, sorry दोस्तों A Pali, B Prakrit, C Hindi, D Sanskrit. तो दोस्तों इसका राइट आंसर है option number option number D Sanskrit. Next question है दोस्तों, गुप्त शासक के दौरान निम्नलिखित में से ऐसा व्यक्ति कौन था जो एक महान खगोल शास्त्री तथा गणितज्ञ था? Option A Bhanugupta, option B Banabhatta, option C Aryabhata, option D Varahamihira. तो दोस्तों इसका राइट आंसर है option number C Aryabhata. Aryabhata आप जानते हैं कि एक महान गणितज्ञ था। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, गुप्त राज जिसने विक्रमादित्य की पदवी ग्रहण की थी वह था स्कंदगुप्त, समुद्रगुप्त, चंद्रगुप्त सेकंड, कुमारगुप्त। सॉरी दोस्तों, हमारा क्वेश्चन है विक्रमादित्य की पदवी किसने ग्रहण की थी? ये क्वेश्चन इसका राइट आंसर है दोस्तों चंद्रगुप्त सेकंड ने, option number C Chandragupta second.
नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, निम्नलिखित में से गुप्त वंश का वह राजा कौन था जिस, जिसने हुणों को भारत पर आक्रमण करने से रोका था? A Skandagupta, B Samudragupta, C Chandragupta second, D Kumaragupta. तो दोस्तों इसका राइट आंसर है option number C Chandragupta second. Next question है दोस्तों, गुप्त संवत निम्नलिखित में से किसके द्वारा स्थापित किया गया था? ऑप्शन ए चंद्रगुप्त प्रथम, option B Chandragupta second, option C Samudragupta, option D Kumaragupta. तो दोस्तों इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए चंद्रगुप्त प्रथम। बढ़ते हैं हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। गुप्त काल में किस धातु के सर्वाधिक सिक्के जारी किए गए थे? ऑप्शन ए सोना, ऑप्शन बी चांदी, ऑप्शन सी तांबा, ऑप्शन डी लोहा। तो दोस्तों इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए सोना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चंद्रगुप्त सेकेंड और किस नाम से जाना जाता था? पहला है समुद्रगुप्त, स्कंदगुप्त, विक्रमादित्य, राणागुप्त। तो इसका दोस्तों आपको पता ही होगा कि उन्हें विक्रमादित्य के नाम से भी जाना जाता था, ऑप्शन नंबर सी। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। निम्नलिखित में से किनके सिक्के संगीत के प्रति उनका प्रेम दर्शाते हैं? मौर्यों के, नंदों को, ऑप्शन सी गुप्तों के, ऑप्शन डी चोलों को। तो दोस्तों इसका right answer option number C गुप्तों के। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। बाणभट्ट निम्नलिखित में से किस सम्राट के राजदरबारी कवि थे? तो हमारा ऑप्शन है Vikramaditya, option B Kumaragupta, option C Harshvardhan, option D Kanishka. तो दोस्तों इसका राइट आंसर है हर्षवर्धन सी। नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते सर। दोस्तों हर्षवर्धन अपनी धार्मिक सभा कहाँ किया करता था? ए मथुरा में, बी प्रयाग में, सी वाराणसी में, डी ताम्रलिप्ति में। तो दोस्तों इसका राइट आंसर है option number option number B Prayag में। बढ़ते नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। एक महान रोमानी नाटक कादम्बरी का लेखक कौन था? Option A Banabhatta, option B Harshavardhana, option C Bhaskarvardhan, option D Bindusara. तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए बाणभट्ट। बढ़ते नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। निम्नलिखित में से किसकी रचना हर्षवर्धन ने की थी? ऑप्शन नहीं की थी, आप ये ध्यान दीजिएगा कि इसमें है नहीं की थी। Option A Harshacharita, option B Ratnavali, option C Priyadarshika, option D Nagananda. इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए हर्षचरित की रचना नहीं की थी, बाकी उनके द्वारा की गई थी। हमारा आज का लास्ट क्वेश्चन है, हर्ष द्वारा आयोजित कन्नौज सभा किसके सम्मान में की गई थी? Option A Fahien, option C Itsing, option C Hiuen Tsang, option D Megasthenes. तो दोस्तों इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी ह्वेनसांग। तो दोस्तों आपको ये वीडियो कैसा लगा प्लीज़ कमेंट के माध्यम से बताएं, इसे लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you दोस्तों।